हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-101 का यूनिट 10 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे परिवर्तित रोमन संसार के बारे में। परिवर्तित रोमन संसार का पहला पार्ट मैं करवा चुका हूं, जिसके अंदर हमने डिस्कस किया था तीसरी शताब्दी तक रोमन साम्राज्य में हुए विस्तार के बारे में। डिटेल में हमने कवर किया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, उस वीडियो को जरूर देखें। उसके बाद आज की इस वीडियो के अंदर हम सेकंड पार्ट को कवर करेंगे। सेकंड पार्ट के अंदर में हम डिस्कस करने वाले हैं परिवर्तित रोमन संसार के राज्य और प्रशासन व्यवस्था के बारे में। ये हमारा सेकंड पार्ट रहने वाला है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। देखो, यहाँ पे कहा जाता है कि जैसे ही पेगस रोमाना का युग समाप्त होता है, उसके बाद लगभग 100 वर्षों तक रोमन साम्राज्य के अंदर में अवस्था और अस्थिरता का युग रहता है। पेगस रोमाना होता क्या है? तो पेगस रोमाना एक लैटिन भाषा का शब्द है, जिसके मतलब ये होता है कि रोमन में शांति, रोम साम्राज्य जो पूरा था वहां पर शांति की अवस्था थी, जिसको हम पेगस रोमाना के नाम से जानते हैं। इस टाइम पीरियड के अंदर में ऐसा हुआ क्या जिसके कारण से शांति था? तो यहाँ पे अगस्तक का शासनकाल चल रहा था, ठीक है, 27 ईसा पूर्व से लेकर 14 ईसा पूर्व तक वहां पे उनका शासन चलता है। फिर उसके बाद मार्कस ऑरेलियस का शासन आ जाता है, ठीक है, जो 161 से 180 तक चलता है। इस शासनकाल के अंदर में भूमध्य सागरीय दुनिया का जो पूरा दुनिया था, दुनिया से भरा हुआ तुलनात्मक शक्ति थी, वो स्थिर थी और एक जगह रुक कर शांति से वो आगे की ओर बढ़ रही थी। तो इसके कारण से यहाँ पे पेगस रोमाना का युग माना जाता है। इस काल में रोमन साम्राज्य पर लगभग 20 से अधिक सम्राटों ने शासन किया। रोमन साम्राज्य को इन संघर्षों की स्थिरता दो सौ चौरासी ईसा में डायक्लीशियन की सत्ता संभालने के बाद मिला। जब डायक्लीशियन यहाँ पे आता है, डायक्लीशियन से आने के बाद क्या होता है कि जो बार-बार अलग-अलग शासन आ रहे थे वहां से उसको राहत मिलता है और डायक्लीशियन वहां से आगे लीड करता है। डायक्लीशियन ने जब सत्ता संभाला तो रोमन साम्राज्य को स्थिरता मिली। वहां पे एक जगह रोमन साम्राज्य रुकता है और आगे बढ़ने की बात करता है। प्रशासन, उसने प्रशासन और जो व्यवस्थिति थी उसको उसने चार भागों में विभक्त कर दिया। देखो, इससे पहले तक जो देखा गया रोमन साम्राज्य पूरा एक बड़ा साम्राज्य के तौर पे था, जहां पे कोई भी शासक बनता था तो वो पूरे साम्राज्य को अकेले लीड करता था। पर जब यहाँ पे डायक्लीशियस आता है तो डायक्लीशियन ने क्या किया, सबसे पहले रोमन साम्राज्य को चार पार्टों में बांट दिया। जो हमने फर्स्ट पार्ट के अंदर में, जो पहला पार्ट हमने इस वीडियो को चैप्टर का किया था, वहां पे मैंने आपको बताया था कि डायक्लीशियन ने क्या किया कि रोमन साम्राज्य को चार पार्ट में बांट दिया। डायक्लीशियन ने अपने पास पूर्व का हिस्सा रखा, वहीं पे मैक्सिम्स के पास में उसने इटली और अफ्रीका का हिस्सा दिया, वहीं पे कंस्टेंटियंस के पास में स्पेन, गाल और ब्रिटेन का हिस्सा दिया, ग्लेरियस के पास में इलिरिकम और मकदूनिया और ग्रीस का हिस्सा जो था वो उसको दे दिया। तो ये इस तरह से चार पार्टों में उसने बांटा। इसका मेन मकसद क्या था और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या था कि चारों पार्टों को बांटने के बाद उन चारों सम्राटों को स्वयं हिस्सा दे दिया कि आप इस क्षेत्र के राजा हो, उसके ऊपर में कोई बाउंडेशन नहीं होगा, किसी तरह की कोई बंदिश नहीं होगी, इस तरह की उनको स्वायत्तता प्रदान की गई, ठीक है। जिसके बाद वो उस क्षेत्र को लीड कर रहे थे। डायक्लीशियन खुद वहां पे पूर्वी क्षेत्र का हिस्सा लीड कर रहा था, बाकी जगह पे अलग-अलग लोगों को वहां पे बनाया गया, ठीक है। जबकि आप इसी तरह के कॉन्सेप्ट को आपने पीछे भी पढ़ा था, अरब संसार बाकी चीजों चैप्टर्स के अंदर भी पढ़ा, तो वहां पे क्या होता था कि जो भी राजा अगर इस तरह का कोई स्टेप लेता था कि मैं आपको यहाँ पे क्षेत्र दे रहा हूँ, आप उसको लीड करो, जो भी टैक्स वसूलोगे मुझे देना, इस तरह का अगर नीति रखता था तो वहां पे मेन जो हेड होता था ना वो हमेशा राजा रहता था, किंग रहता था। पर यहाँ पे डायक्लीशियन ने क्या किया, सबको स्वायत्तता प्रदान करता है और सबको एकदम खुद छूट करके राज्य करने का ऑप्शन देता है। ठीक है, तो यहाँ पे डायक्लीशियन ने उसको चार भागों में बांटा। पूर्वी हिस्सा उसने अपने पास रखा था और अन्य तीन हिस्से दूसरे सम्राटों को वहां पे स्थापित किया। डायक्लीशियन के प्रभावशाली व्यक्तित्व के कारण से चार सम्राटों ने शासन व्यवस्था के होने के बावजूद भी प्रशासन में कोई कमी नहीं आने दी। ठीक है, चार अलग अलग राजा थे पर फिर भी रोमन साम्राज्य विकास कर रहा था, वहां पे किसी भी तरह की कोई कमी किसी की तरफ से नहीं आ रहा था। 306 के अंदर में डायक्लीशियन क्या होता है, सेना सेवानिवृत्त हो जाता है। सेवानिवृत्त मतलब एक तरह से रिटायरमेंट ले लेता है और उसके बाद राजवंशों की जो महत्वाकांक्षा थी वो मतलब उसकी महत्वाकांक्षा बढ़ जाती है राजवंशों की और वहां पे ये व्यवस्था समाप्त हो जाती है। 324 में कॉन्स्टेंटाइन का जो पूरा साम्राज्य था, साम्राज्य पर नियंत्रण स्थापित हो चुका, जो पूरा साम्राज्य था उस पर कॉन्स्टेंटाइन का नियंत्रण हो जाता है। ये कौन था, तो जिसके पास स्पेन, गाल और ब्रिटेन का हिस्सा था, इसने क्या किया, अब ये पूरे रोमन साम्राज्य के ऊपर में अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। ठीक है, वह रोमन की जो राजधानी थी वो पूरब में ले गया, पूरब में ले जाकर उसको स्थापित करता है। उसने आ, उसने एक नया शहर बताया, बना बसाया, जिसके जिस जो शहर का नाम था अपने नाम पर उसने रखा, कॉन्स्टेंटाइनोपल करके इसने अपना एक नया शहर बसाया था और उसने अपने नाम पर ही इस शहर का नाम रखा था। राज्य में ईसाई धर्म को यहाँ पे बढ़ावा दिया गया। तीन सौ इक्यानवे में थियोडी थियोडोसियस जो था रोमन शासक बनता है तीन सौ इक्यानवे के अंदर में, और उसकी मृत्यु के बाद उसके दो बेटे जो बीच में रोमन साम्राज्य को विभाजित हो गया था, मतलब इसका जो बेटा था उसने दो पार्टों में रोमन साम्राज्य को बांट दिया था। पश्चिमी रोमन साम्राज्य और पूर्वी रोमन साम्राज्य के तौर पे जाना गया। चौथी एवं पांचवी शताब्दी के अंदर में रोमन साम्राज्य पर एशियाई कबीलों का जो कब्जा हो चुका था और हुनों और एशियाई कबीले एवं हुनों का आक्रमण हुआ था रोमन साम्राज्य के ऊपर में। जो हमने फर्स्ट जो इससे पहले वाला चैप्टर हमने रोमन साम्राज्य का पढ़ा था उसके अंदर में भी हमने डिस्कस किया था कि किस प्रकार से एशियाई कबीले जो थे और हुनों जो थे, हुनों जो समुदाय था वो किस प्रकार से रोमन साम्राज्य के ओर एग्रेसिव हुआ और उसने किस प्रकार से आक्रमण किया, इसके बारे में हमने डिस्कस किया था। तो यहाँ पे क्या होता है कि जैसे ही ये दो पार्टों में बढ़ जाता है, ठीक है, दो पार्टों में रोमन साम्राज्य पूर्वी और पश्चिमी रोमन साम्राज्य के तौर पर बटा, तो उसके बाद चौथी और पांचवी शताब्दी के अंदर में रोमन साम्राज्य पर एशियाई कबीला और हुनों कबीला का आक्रमण किया जाता है। डायक्लीशियन वह पहला सम्राट था जिसने जिसने राज्य को राजतांत्रिक व्यवस्था प्रदान करी और यह व्यवस्था अगले सौ वर्षों तक कायम रही। ठीक है, सौ वर्षों तक यहाँ पे रहती है।
राज्य साम्राज्य की नागरिक प्रशासन एवं नौकरशाहों को पदमाकुरम पदानुक्रम पिरामिड नुमा था। पिरामिड नुमा होता क्या है, जैसे आप पिरामिड देखो कुछ इस स्ट्रक्चर का था। जो भी पद होते थे ना पदानुक्रम, जैसे जो भी वहाँ पे नागरिक व्यवस्था के अंदर में, नागरिक प्रशासन के अंदर में जो नौकरशाह थे, जो भी अधिकारी लोग थे, जो राजा द्वारा नियुक्त किए जाते थे, उनको पिरामिड नुमा आकार पे उनको पद दिए गए थे। पिरामिड नुमा होता क्या है, पिरामिड नुमा मतलब क्या कि ऊपर वाला जो बंदा होगा सबसे हेड। देखो इस तरीके से एक लाइन ऐसे पड़ी हुई है ऐसे, ठीक है। तो ये वाला बंदा जो है सबसे नीचे में, जहाँ पे नागरिक व्यवस्था का वो संचालन कर रहा है, इससे ऊपर में इसका हेड, इससे ऊपर में इसका हेड, इसके ऊपर में इसका हेड, इसके ऊपर में इसका हेड। हमारे इंडिया में भी सेम स्ट्रक्चर पे वर्क किया जाता है। जो नौकरशाही व्यवस्था है, प्रशासन व्यवस्था है, वो इसी पे वर्क करता है, पिरामिड नुमा पे। वहाँ पे हर एक व्यक्ति के ऊपर में उसका हेड रहता है, जहाँ पे वो उसको रेगुलेट करता है। तो इस तरीके से पिरामिड नुमा आकार पे चलाया जा रहा था। पदाधिकारियों को मजिस्ट्रेट वहां पे कहा जाता था। मेट्रोपोलिस जो थी अपनी पुलिस, ठीक है, अनाज आपूर्ति व्यवस्था और नागरिक व्यवस्था होती थी उनके हाथ में, और अलग अलग तरह के इंस्पेक्टर और क्रेस्टर होते थे। तो यहाँ पे क्रेस्टर होता क्या है, जो खजांची होते, जो देखभाल करते खजाने की, उसको क्रेस्टर कहा जाता है। और प्रांतों और प्रशासन की राज्य अध्यक्षों का हाथ होता था। प्रांतों का जो प्रशासन होता था वो राज्य अध्यक्षों के हाथ में होता था। देखो इस चैप्टर का जो दूसरा पार्ट आज हम इस वीडियो के अंदर में सॉल्व कर रहे हैं, अभी हमने जो खत्म किया है, इसके अंदर मेनली क्वेश्चन यही बनकर आता है कि परिवर्तित रोमन साम्राज्य का जो राज्य और प्रशासन व्यवस्था किस प्रकार का है वो बताइए। तो हम वहां पे बात करते हैं पेकस रोमाना के बारे में कि पेकस रोमाना के टाइम पे किस प्रकार 100 सालों तक अव्यवस्था और अस्थिरता का टाइम पीरियड रहता है। पेकस रोमाना का मतलब यहाँ पे शांति से हम लेके चलते हैं। पेकस रोमाना के अंदर में कौन कौन सा शासनकाल रहा, तो अगस्ता का रहता है और ये ओलेरिस का रहता है, ओलेरिस का रहता है। ये दो शासनकाल रहते हैं जहाँ पे भूमध्य सागरीय दुनिया भर के जो तुलनात्मक शांति होती है उसकी स्थिति यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। इस काल के अंदर में ऑलमोस्ट 20 से ज्यादा शासक आते हैं। फिर वहां पे आ जाता है डायक्लीशियस का टाइम पीरियड, जहाँ पे डायक्लीशियस क्या करता है, दो सौ चौरासी के अंदर में डायक्लीशियस जैसे ही आता है तो रोमन साम्राज्य को टोटल चार भागों में बांट देता है, अलग अलग राजा को दे देता है। और जब तक वो रहता है तो पूरा सम्राट, ये जो शासन होता है, साम्राज्य होता है, एक तरह से सुचारू रूप से चलता है, प्रशासन व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था, सब कुछ चलता है। पर जैसे ही वो अपना सेवानिवृत्त होता है, वहां पर रिटायरमेंट घोषित करता है, उसके बाद वो फूट आ जाती है। क्यों आती है, उसका मेन रीजन रहता है कि सबकी महत्वाकांक्षा जो होती है वो बढ़ जाती है और वहां पे वो शासन खत्म होता है। अब उसके बाद किस तरह से चीजें बढ़ती हैं, क्या प्रशासन व्यवस्था उथल पुथल होता है, किस तरीके से लोगों को अधिकार दिए जाते हैं, वो वहां पे मेन रहता है। तो ये आपको यहाँ पे बताना होता है। ये वाला पार्ट यहाँ पे खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट के अंदर में मिलेंगे। अगर कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो, कंफ्यूजन हो तो आप यहाँ पे रेज कर सकते हो कमेंट बॉक्स के अंदर में। कमेंट बॉक्स आप सभी व्यूअर्स के लिए ओपन है। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करूंगा सभी व्यूअर्स से, आप जो भी वीडियोस देख रहे हो सारे वीडियो एक दूसरे से इंटरलिंक है। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा इस चैप्टर का तो आपको सेकंड पार्ट समझ में नहीं आएगा। फर्स्ट पार्ट से भी पहले मैंने एक रोमन साम्राज्य का चैप्टर पढ़वाया था, ठीक है, पढ़ाया था। अगर आपने वो चैप्टर नहीं देखा है तो आपको फर्स्ट पार्ट भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो ये new syllabus है MA History वाला, जिसमें हर एक चैप्टर दूसरे चैप्टर से इंटरलिंक है। तो कोशिश ये कीजिए कि पहले पीछे के चैप्टर्स देखिए फिर इसको देखिए, जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। यहाँ पे एक रिक्वेस्ट ये भी रहेगा कि आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि जब मैं मेहनत कर रहा होता हूँ, वीडियो डाल रहा हूँ और उस तरह से रिस्पॉन्स नहीं दिख रहा होता तो फिर वहाँ पे वीडियो डालने का मन नहीं करता है। तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि हमें उससे मोटिवेशन मिलता है कि चलो यार कोई हमारे लिए कुछ कर रहा है, हमें उसके लिए कुछ करना है, ठीक है। तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.